Hello everyone, सलाम, नमस्ते and welcome to my channel. और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी मेरा morning routine, breakfast recipes share करने वाली हूं इस वीडियो में मैं आपके साथ। तो सुबह उठकर ही मैंने कपड़े जो है लोड कर दिए थे वॉशिंग मशीन में, सो that मैं साइड बाय साइड ब्रेकफास्ट बनाती रहूँगी और ये कपड़े जो हैं वो धुल जाएंगे। और कभी कभी लाइफ में सरप्राइजेस मिले तो कितने अच्छे लगते हैं ना। तो it was such a day. Sharma ji ने मेरे लिए चाय बनाई। आपको ये जानकर बड़ी हैरानी होगी, शर्मा जी बिल्कुल बिल्कुल किचन में जाना पसंद नहीं करते। उनको एक भी छोटा भी काम किचन का करना अच्छा नहीं लगता है। लेकिन कभी कभी उनका ऐसा मूड होता है कि वो कुछ करें, स्पेशल करें, तो फिर वो मेरे लिए फिर वो चाय बनाते हैं, क्योंकि उससे ज़्यादा कुकिंग उनके बस की है नहीं। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब सुबह उठकर एक तो सुबह के वक्त और एक शाम के वक्त को एक कप चाय दे दे तो बहुत ही मज़ा आ जाता है। तो चाय एंजॉय करने के बाद अभी वक्त है कि मैं नाश्ता बनाऊं। नाश्ता बनाने के लिए मैंने अभी ब्लेंडिंग जार में मैं पीस रही हूँ गार्लिक, जिंजर, एक ग्रीन चिली और दो टमाटर मैंने लिए हैं। मैं इनकी एक प्योरी बनाने वाली हूँ। तो बना रही हूँ मैं आलू की सब्ज़ी। आ, है तो आलू की सब्ज़ी, लेकिन बहुत ही अच्छी सी है, एकदम डिफरेंट सी। आप देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी, आप ट्राई कर सकते हैं ये रेसिपी। तो इन सभी चीज़ों को पीस कर मैंने इसका एक मसाला बना लिया है, उसको ट्रांसफ़र कर दिया एक दूसरे बोल में। और मैं ब्लेंडिंग जार को अभी साफ़ कर लूँगी और साफ़ करके मुझे उसमें आगे एक पेस्ट बनाना है ब्राउन अनियन का। तो आलू मैंने पहले से उबाल लिए थे और ये ब्राउन अनियन भी मैंने जो है पहले ही फ्राई करके रख ली थी। तो अभी ये ठंडी हो गई हैं। तो ये एक काफ़ी बड़ा सा प्याज मैंने ले लिया था और इसको इवनली फ्राई करना है। तो मैं आ, मिक्सी जार में ले रही हूँ ब्राउन अनियन और दो बड़े चम्मच दही मैंने यहाँ लिया है और इसका एकदम स्मूथ सा जो है पेस्ट बनाना है। ये देखिए, एकदम स्मूथ पेस्ट बना के तैयार रखिए। तो अभी शुरू करते हैं सब्ज़ी बनाने की तैयारी। कढ़ाई में मैंने ले लिया है तेल और तेल को थोड़ा सा गर्म करना है। जैसे ही गर्म होगा उसमें डाला है मैंने जीरा और एक बे लीफ डाली है मैंने यहाँ पे। आप चाहें तो बाकी के जो गरम मसाले होते हैं, खड़े गरम मसाले, वो डाल सकते हो, पर मैं नहीं डाल रही क्योंकि मैं पाउडर मसाला डालूंगी। और ये जो मैंने पेस्ट बनाई थी टमाटर वाली, इसको मैंने डाल दिया है तेल के अंदर। मैंने प्याज नहीं डाला है क्योंकि ब्राउन अनियन का पेस्ट डालने वाली हूँ। और अब मैं इसको मसाला कर दूँगी। मैं इसमें डाल रही हूँ लाल मिर्ची, हल्दी और धनिया का पाउडर।
तो ये जो पेस्ट है इसमें कच्चा लहसुन है, कच्चा अदरक है, इसलिए इसको आपको अच्छे से भूनना है। टमाटर तो बहुत जल्दी पक जाते हैं, लेकिन जिंजर गार्लिक की एक स्मेल होती है, तो वो रॉ स्मेल जानी चाहिए, वरना सब्ज़ी में एक अजीब सा बहुत अजीब सा फ्रेगरेंस आने लगती है और वो सबको अच्छी नहीं लगती। तो ये मसाला मैंने अच्छे से भून लिया है, आप देख सकते हो कि एकदम दानेदार हो गया है। और ये जो पेस्ट मैंने पीस कर रखा था, अब वक्त है कि मैं इसे ऐड कर दूंगी कढ़ाई में। तो इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी और चला चला के थोड़ी देर भून लूँगी। और एक बार इस वेरिएशन से आप आलू टमाटर बनाइएगा, एक अलग ही उसको टेंजेंट मिलता है सब्ज़ी को, बहुत अच्छी लगती है। ऐड किया है मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कसूरी मेथी और मैं ढक्कन लगा दूंगी, क्योंकि जो इस तरह पेस्ट वाला जो मसाला होता है वो बहुत उछलता है, तो ढक ढक कर ही पकाती हूँ मैं उसे, अदरवाइज़ मुझ पे भी छींटे आ जाएंगे और वॉल और गैस सब गंदे हो जाते हैं। तो देखिए किस तरह मसाले से जो है तेल छूटने लगा है। तो ये चार आलू मैंने बॉईल कर लिए थे, तो इन्हें हाथ से इस तरह मोटे मोटे टुकड़ों में काट के मैं डाल रही हूँ। पेस्ट जैसा मत बनाइएगा, थोड़े मोटे मोटे चंक रखिएगा। और ऐसा करने के दौरान थोड़ा सा पोर्शन ऑफ आलू तो पेस्ट हो ही जाता है, which is fine, लेकिन आप जानबूझ के उसे बहुत मैशी मत बनाइएगा। तो अभी मसाले में ये आलू मिलाने के बाद मैं थोड़ी देर इसको ऐसे ही कढ़ाई में भूनूंगी। फ्लेम इस वक्त फास्ट है। तो दो तीन मिनट भूनने के बाद ये देखिए, ये ऑलरेडी लुकिंग सो गुड। तो मिक्सी के अंदर जो मसाला था उसमें पानी डाल के मैंने उसे डाइल्यूट करके निकाल लिया है। और अभी मैं जो सब्ज़ी है इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करते हुए इसमें पानी डाल रही हूँ। तो मैं ये सब्ज़ी बना रही हूँ पूरी के साथ, थोड़ी सी गाढ़ी ही रखूँगी। और ऐड कर दिया है मैंने स्वाद के हिसाब से नमक। तो सब्ज़ी को मैंने लो फ्लेम पे पकने के लिए रख दिया है। यहाँ दूसरे पैन में मैंने लिया है घी और मैं बना रही हूँ suji ka halwa. आज मैं बिल्कुल यू पी स्टाइल नाश्ता बना रही हूँ आफ्टर सो लॉन्ग, आलू की सब्ज़ी, हलवा और पूरी। और यकीन जानिए बहुत बहुत महीनों बाद आज मैंने पूरी बनाई थी। तो यहाँ मैंने अंदाजे से ही थोड़ा सा घी ले लिया है और इसमें मैं सूजी डालकर जो है भून ले रही हूँ। बेसिकली जो रेशो होता है, जो ट्रेडिशनली जो बनता है हलवा, वो one is to one is to one होता है, घी, सूजी और शक्कर का, और पानी इसमें चार गुना जाता है। बट आप बिल्कुल आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग चीज़ों को कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
बस आपको करना क्या है कि जितना भी आपने घी लेना है ना, आप मतलब एक कटोरी घी नहीं डालना चाहते हैं, एज एन इक्विवेलेंट टू सूजी इतना घी नहीं डालना चाहते हो, तो जितना भी डालना चाहते हो उसका सिर्फ आधा ही अमाउंट पहले लीजिएगा। सूजी को आपके डिज़ायर्ड कलर तक भूनिएगा और जो बचा हुआ जो घी है वो बाद में हम ऐड करेंगे। तो मैंने भी यहाँ पे थोड़ा कम घी लिया था। सूजी को अब मैंने अच्छे से ब्राउन कर लिया है और इसमें मैं थोड़े से असॉर्टेड नट्स डाल रही हूँ। और कुछ लोग पहले ही घी में नट्स को डाल के निकाल लेते हैं फ्राई करके, पर ऐसा करने से नट्स का टेस्ट थोड़ा सा कड़वा हो जाता है, बहुत सारे नट्स कड़वे हो जाते हैं, साथ ही साथ घी का टेस्ट भी ऑल्टर हो जाता है। इस तरह से नट्स सूजी में भून के देखिएगा, आपको अच्छा लगने वाला है। मेरे फैमिली में बहुत पसंद किया जाता है इस तरह से बनाया हुआ हलवा। और ये नट्स कब तक भुनने हैं, जब तक काजू वगैरह थोड़ा सा लाल कलर ले लें या किशमिश एकदम फूल के मोतियों जैसी हो जाए। आप देख सकते हैं गोल गोल हो गई हैं किशमिश। तो इससे ज़्यादा मैं इसको नहीं पकाऊंगी वरना फिर ये नट्स जो हैं जलने लगेंगे। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ पानी। तो यहाँ मैंने थोड़े से बादाम, काजू, पिस्ता और किशमिश लिया था। आप आपकी मर्ज़ी के नट्स डाल सकते हो। हलवा में चिरौंजी भी बहुत अच्छी लगती है। तो उसे ढक के मैं पकने रखूँगी। यहाँ देखिए जो आलू है उसके ऊपर तेल निकल आया है। बहुत स्लो फ्लेम पे मैं इसे पका रही थी और ये सब्ज़ी एकदम रेडी है। देखने में अभी पूरी के हिसाब से थोड़ी पतली है, पर ये पाँच सात मिनट एज इन खाएंगे जब खाना तो तब तक ये रखी ही रहनी है, तो काफ़ी गाढ़ी हो जाती है आलू की सब्ज़ी। तो इस स्टेज पे मैं ऐड कर रही हूँ इसमें गरम मसाला और गैस मैंने बंद कर दिया है, इसको फर्दर कुक नहीं करना है मैंने। जब सब्जियां इस तरह से घी छोड़ देती हैं यानी कि वो बहुत अच्छी तरह से पक गई हैं। Ghee as in the fat you used, तेल भी हो सकता है, मेरे केस में तेल ही था। और यहाँ पे हलवा भी अच्छे से ड्राई हो गया है, पानी ख़त्म हो गया है। तो इस स्टेज पे मैं यहाँ पे चीनी डालूंगी। अगर पानी रहते आप चीनी डाल देंगे तो फिर वो बहुत स्टिकी सा हलवा बनता है, उसके जो दाने होते हैं वो खिलते नहीं और फिर वो उतना टेस्टी भी नहीं लगता है। तो अभी जो चीनी है वो आप आपकी पसंद के हिसाब से लीजिए, मैंने मेरी फैमिली के टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है। और मिला करके इसे फिर से अभी थोड़ी देर पकने रखा जाएगा। तो मैं इसको ढक्कन लगाऊं उससे पहले मैंने इसमें डाला है हरी इलायची का पाउडर। और साथ ही साथ जैसा मैंने आपसे कहा था कि आधी क्वांटिटी ऑफ घी आप बचा दीजिएगा, तो वही घी मैं अब यहाँ ऊपर से डाल रही हूँ। इस तरह ऊपर से जब आप हलवे में घी डालते हो तो घी का जो एक सोंधा सा टेस्ट होता है ना, वो बहुत अच्छा निकल के आता है। और ढक्कन लगा के मैं इसे बस थोड़ी सी देर पकने रखूँगी जब तक कि जो चीनी है वो पिघल जाए।
और ये देखिए मेरा हलवा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। और सूजी की भी यही कहानी है, आप उसे जब पका रहे होते हो तो वो लगता है कि अभी पतला है, लेकिन आप पाँच मिनट बाहर रख दीजिए वो इतनी ड्राई हो जाती है। तो हलवा आपको जैसा पसंद है उससे थोड़ा लूज़ ही आप गैस बंद कर दिया कीजिए। और हलवा ये रेडी हो गया है, तो मैं अब इसे और फर्दर कुक नहीं करूँगी। ये सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी थी, मैंने गैस बंद कर दिया था। बस इसे फाइनल टच दे रही हूँ मैं इसमें चॉप्ड कोरिएंडर डालकर। और ये देखने में जितनी सुंदर है उतनी ही अच्छी टेस्टी खाने में भी लगती है ये। तो सब्ज़ी और हलवा हो गया तैयार। अब इसमें फटाफट से पूरियाँ सेक लेने वाली हूँ। तो यहाँ पे तीनों शर्मा बैठ चुके हैं नाश्ता करने, और चूँकि पूरी बन रही है तो मैं उन्हें ज्वाइन नहीं कर सकती हूँ चाह कर भी, क्योंकि मुझे अभी पूरी बनानी है और पूरी खाने का मज़ा गर्मा गर्म ही होता है। तो शर्मा जी सर्व कर रहे हैं फूड। और मेरी elder daughter, the one in blue clothes, जब वो छोटी थी तो वो पूरी और रोटी दोनों को ही बलून कहती थी। उसको इतना अच्छा लगता था गोल गोल पूरियाँ देखना, and she used to think कि ये भी बलून ही है। और हो सकता है थोड़ा हैवी है ये खाना, लेकिन most of the North Indian families में ज़्यादातर संडेज़ वगैरह जो मॉर्निंग होते हैं जब फैमिली इकट्ठे बैठ के नाश्ता करती है तो ये हैवी नाश्ता ही ज़्यादातर घरों में बनता है। और ये अल्टीमेट फेवरेट है नॉर्थ इंडियन नाश्ता अगर बोले तो। तो बस ब्रेकफास्ट से फ्री होने के बाद बाकी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, अभी तक कपड़े भी धुल चुके थे, काफ़ी पहले धुल चुके थे, पर मैं बिज़ी थी किचन में, इसलिए कपड़ों को मैं अभी फैला लूँगी, वरना ये आ, मोटे कपड़े हैं, ये शाम तक फिर सूख नहीं पाएंगे अगर लेट हो जाएगा तो।
और इसके बाद आज दिन है कि मैं थोड़ा सा खुद को पैम्पर कर रही हूँ। हफ्ते में दो दिन मैं अपने फेस को स्क्रब करती हूँ। तो किस तरह मैं फेशियल क्लीनअप करती हूँ वो एक छोटा सा प्रोसीजर है, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले आ, मैं फेस वॉश कर ले रही हूँ और आप में से बहुत सारे मेरे व्यूवर्स जानते हैं कि मेरे पास इस तरह का ये एक फेशियल स्क्रब है, ब्रश है ये। तो मैं आ, हर रोज़ इसका इस्तेमाल नहीं करती हूँ। जिस दिन मैंने क्लीन अप टाइप्स करना होता है तो उस दिन मैं इसको यूज़ करती हूँ। रोज़ रोज़ करने के लिए ये स्किन पे काफ़ी हार्श है, तो आप लेकिन हफ्ते में दो से तीन बार आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। और बिल्कुल प्रेस नहीं कीजिए, एकदम हल्के हाथों से। और स्पेशली आपके नाक और जो चिन एरिया होता है वहाँ पे ज़रूर स्क्रब कीजिए, क्योंकि वहाँ पर वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स की बहुत इशू होता है। इसके बाद मैं ले रही हूँ ये वयाम का Kumkumadi pure glow face scrub. और ये स्क्रब पूरी तरह से आयुर्वेदा पे बेस्ड है, इसमें एक भी इंग्रेडिएंट ऐसा नहीं है जो आयुर्वेदिक नहीं हो। ये पूरी तरह से आपकी स्किन पर सेफ़ है। मैं इसे यूज़ करती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगा। It's one of the best scrubs I have use so far. तो स्क्रब को पूरे फेस पे आपको हल्के हल्के हाथों से आपको स्प्रेड करना है और कम से कम एक से दो मिनट तक हल्के हाथों से स्क्रब कीजिए आपके फेस को, सो that जो आपका फेस है वो अच्छे से एक्सफोलिएट हो जाए। और इसके बाद लिप्स के लिए मैं ले रही हूँ गुड वाइब्स का स्ट्रॉबेरी लिप स्क्रब। जिस तरह स्किन को स्क्रब करना ज़रूरी है, एक्सफोलिएट करना ज़रूरी है, इसी तरह लिप्स को भी एक्सफोलिएट करना ज़रूरी है। एक्सफोलिएट करने से एक तो आपकी जो डेड स्किन होती है वो चली जाती है, वो हट जाती है। और दूसरा फ़ायदा ये होता है कि जो पिगमेंटेड लिप्स होते हैं ना, रातों रात कोई चीज़ असर नहीं करती है, लेकिन स्लो एंड स्टेडी अगर आप इस्तेमाल करोगे तो पिगमेंटेशन भी जो है लिप्स की दूर होती है। तो बस वॉश कर लिया है मैंने स्क्रब को भी। इसके बाद मैं ले रही हूँ बायोटिक एडवांस्ड आयुर्वेदा का ये फ्रूट पैक। और ये सिर्फ ब्यूटी के लिए नहीं, थेराप्यूटिक प्रॉपर्टीज़ हैं इसमें, आप देख सकते हैं इस पर लिखा भी है और इसकी खुशबू भी इतनी अच्छी है। और ये fruit pack whitening, deep pigmentation और टैन रिमूवल के लिए बहुत अच्छा है। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि सभी स्किन टाइप के लिए ये same pack works really well.
तो पैक पूरी तरह से आपके स्किन पे लगा लेने के बाद इसे छोड़िए पंद्रह से बीस मिनट और उसके बाद धो लीजिए आपके चेहरे को। और अभी मैं अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर लूँगी एज़ यूजुअल लिप बाम से, और फेस पे स्प्रे कर लूँगी मैं टोनर। और टोनर को बॉडी पे फेस पे रब नहीं करना है, पैट कर करके इसे थोड़ा सा एयर ड्राई होने छोड़ दीजिए। ये धीरे धीरे आपकी जो स्किन है उसमें अब्जॉर्ब हो जाएगा। तो अभी ये शाम का वक्त है, लंच में हम लोगों ने जो ब्रेकफास्ट से बचा था वो और थोड़े फ्रूट्स वगैरह खा लिए थे, लेकिन प्रॉपर इवनिंग नहीं हुई है, चाय बनाने का वक्त नहीं है, बट मेरे बच्चे फीलिंग हंग्री, तो मैं उनके लिए एक छोटा सा केक बना रही हूँ। mug cake कहते हैं इसको, और ये बहुत इजी केक है। इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो एक कप में मैंने ले लिया है यहाँ पे तीन टेबलस्पून मैदा और एक टी टीस्पून यहाँ पे हर्शी कोको पाउडर मैं ले रही हूँ। आप आपके लिए बनाएंगे तो एक टेबलस्पून ले सकते हो, पर बच्चे लोगों को इसका स्वाद उतना अच्छा नहीं लगता, तो एक टीस्पून लीजिए। फिर मैं ले रही हूँ कंडेंस मिल्क, और कंडेंस मिल्क डालूँगी दो टेबलस्पून। आप चाहें तो कंडेंस मिल्क मत डालिए, आप पूरा का पूरा पोर्शन जो है वो तीन टेबलस्पून शुगर से रिप्लेस कर सकते हो, पर मैंने दो टेबलस्पून कंडेंस मिल्क लिया है और एक टेबलस्पून यहाँ मैं पाउडर्ड शुगर ले रही हूँ। बिल्कुल पिंच यहाँ मैंने सोडा डाला है और पिंच ही मैंने बेकिंग पाउडर डाला है, और एक टीस्पून जितना यहाँ पे रिफाइंड ऑयल मैं डाल रही हूँ। ऑयल यूज़ करने से जो एगलेस केक है वो मॉइस्ट बनते हैं। और ये few drops of vanilla essence डाल के आधा चम्मच जैसा मैंने दही भी ऐड कर दिया है। और इसको डाइल्यूट करेंगे हम दूध के साथ। तो बस थोड़ा मैंने दूध अभी डाला है, थोड़ा मैं बाद में इसकी कंसिस्टेंसी एक बार चेक करने के बाद ऐड करूँगी। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, बहुत अच्छे से मिक्स करना है जब तक कि रिबनी कंसिस्टेंसी ना आ जाए। और ये केक सिर्फ एक मिनट में बन जाता है, कुछ तीन चार मिनट आपका प्रिपरेशन टाइम और one minute is cooking time. तो आप किसी भी टाइम आपके बच्चों को ये बना के दे सकते हो। देखिए किस तरह ये बैटर फ्लो हो रहा है, देखने में एकदम हॉट चॉकलेट जैसा कलर आया है इसको। बस ऐसा ही हमें बनाना है। आप चाहें तो आपके लिए जैसा मैंने बताया कोको पाउडर इंक्रीज़ कर सकते हो, पर बच्चों के लिए हल्का रखिए। इसे माइक्रोवेव हाई पे मैंने वन मिनट के लिए कुक किया था, but still keep an eye, microwaves भी डिफरेंटली परफॉर्म करते हैं। ये देखिए skewer is coming out clean, तो ये बिल्कुल अच्छे से कुक है। मैं इसे जगह जगह से प्रिक कर लूँगी और ऊपर से पोर करूँगी मैं हर्शीज सिरप।
Do try, ये बहुत आसान रेसिपी है और टेस्टी भी इक्वली टेस्टी होता है, ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। तो फाइनली गार्निश कर रही हूँ मैं थोड़े स्प्रिंकलर से। And the cake is ready for Sanvi Khushi. Notice their expressions. तो बस यहीं तक की थी मेरी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो और ये रेसिपीज़ पसंद आई हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे एक लाइक they सकते हो। अगर आपको ये रेसिपीज़ अच्छी लगी हैं तो आप इन्हें ट्राई दे सकते हो, आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो। आपकी राय मुझसे कमेंट बॉक्स में साझा कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE कीजिए। मैं जल्दी ही मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी रखिए अपना ढेर सारा ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। Bye bye.